नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे श्रव्य माध्यम के अंतर्गत रेडियो समाचार वाचन, क्योंकि हम रेडियो को ही केंद्र में रखकर यहाँ पर देख रहे थे कि समाचार का लेखन कैसे किया जाता है, उसका चयन कैसे किया जाता है। आज हम यहाँ पर वाचन के बारे में करेंगे। देखिए, रेडियो एक ऐसा माध्यम है जहाँ हम ना तो समाचारों को देख सकते हैं, ना ही समाचार वाचक को हम देख सकते हैं। यहाँ पर केवल हम सुन सकते हैं। इसीलिए समाचार वाचक को बहुत सारी बातों का ध्यान रखना होता है, जिससे उसकी जो आवाज़ है वो स्पष्ट पहुँचे समाचार सुनने वाले तक। क्योंकि जैसा कि पहले हमने किया था कि जब रेडियो से समाचार प्रचारित और प्रसारित होता है, उस दौरान उसके सुनने वाले जो लोग हैं वो अलग-अलग वर्ग और अलग-अलग आयु के होते हैं। लेकिन समाचार वाचक को इन बातों का ध्यान रखना चाहिए जिससे कि वो समाचार जो भी, जिन भी समाचारों का उसे वाचन करना है या बताना है, वो स्पष्ट तौर पर लोगों के पास या श्रोताओं के पास पहुंचे। तो आइए देखते हैं कि समाचार वाचन के समय किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। जो समाचार वाचक है उसको समाचारों में सुधार और संशोधन के लिए हमेशा पेन या पेंसिल अपने पास रखनी चाहिए, जिससे कि आवश्यकता पड़ने पर उनका उपयोग करके कोई भी जो उसे गलती दिखाई देती है उस दौरान उसको ठीक कर सके। दूसरा, यदि उसकी दृष्टि कमज़ोर है तो उसे अपना चश्मा अपने साथ रखना चाहिए, उसे कभी भूलना नहीं चाहिए, ताकि समाचार के वाचन में के समय उसे देखने में किसी प्रकार की परेशानी अनुभव ना हो। समाचार वाचक को ऐसी कोई भी चीज़ या वस्तु अपने पास नहीं रखनी चाहिए जो कि अनावश्यक आवाज़ उत्पन्न करती है, जैसे किसी की चूड़ियाँ हैं, पाजेब है, किसी का कड़ा है, किसी की घड़ी की बार-बार किसी बेंच पर टकराहट की आवाज़ है, या ऐसा कोई भी, या आसपास जो वातावरण है या आसपास जो जिस कमरे से समाचार वाचन किया जा रहा है, जहाँ से प्रसारण किया जा रहा है, उसमें भी ऐसा उसे आसपास अपना ध्यान रखना चाहिए कि कोई ऐसी चीज़ ना पड़ी हो जिससे कि आवाज़ उत्पन्न हो। क्योंकि जो माइक्रोफोन है वो बहुत ही संवेदी होते हैं, जो बहुत जल्दी उस आवाज़ को पकड़ लेते हैं। इससे क्या होगा कि श्रोता को शब्द को समझने में कठिनाई होगी। दूसरा, स्क्रिप्ट पर लगी पिन को हटा लेना चाहिए। जो बहुत सारे पेज उसने अपने पास रखे हैं वाचन के लिए, उस स्क्रिप्ट को इकट्ठा जोड़ने के लिए अगर उस पर पिन लगी है तो उसे हटा लेना चाहिए। इससे क्या होगा, पृष्ठों को पलटते हुए पेज जब पलटे जाएंगे तो किसी प्रकार की आवाज़ नहीं होगी। समाचार वाचक को पृष्ठ संख्या चेक करके क्रम से उसे लगा लेना चाहिए ताकि क्रमानुसार समाचार का वाचन किया जा सके और वो समाचार वाचन करते समय किसी उलझन में ना पड़े।
समाचार वाचन से पूर्व समाचार वाचक को स्वर के स्तर को चेक कर लेना चाहिए कि उसका जो स्वर है वो कम है, तेज है, अधिक है, ज़्यादा है, जो भी है, उसको अपना स्वर का स्तर चेक कर लेना चाहिए। समाचार वाचक को स्टूडियो में घड़ी व लाइट को भी जांच लेना चाहिए, क्योंकि दोनों को ही समाचार वाचन में बहुत आवश्यकता है। लाइट से ही वो लिखा हुआ पढ़ सकता है और घड़ी से ही उसे समय का जो निर्धारित समय है उसका ध्यान रह पाएगा। समाचार प्रस्तुत करते समय समाचार वाचक को प्रस्तुतिकरण के संबंध में किसी प्रकार की चिंता नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर वो चिंता में रहेगा तो उसका ध्यान उस समाचार की तरफ नहीं रहेगा जिसका उसे वाचन करना है। तो जिन भी समाचारों का वाचन करना है उनको एक बार देख ले, तसल्ली कर ले कि आज उसे किन किन बातों को बताना है और इस बात की उसे कतई या किसी प्रकार की कोई चिंता नहीं करनी चाहिए, क्योंकि चिंता रहित समाचारों का वाचन अच्छे तरीके से किया जा सकता है। पूर्ण विश्वास के साथ अपनी आवाज़ में एक भरोसा, एक विश्वास रखते हुए समाचार वाचन किया जाना चाहिए, ताकि सुनने वाला उसमें रुचि ले और वो समाचार को इंतज़ार करे कि समाचार कितने बजे प्रसारित होगा, उसका इंतज़ार करे। इस प्रकार सुंदर और मधुर आवाज़ में उसे समाचार का वाचन करना चाहिए। तो ये कुछ एक बिंदु है जिनको समाचार वाचक को ध्यान में रखना चाहिए समाचारों का वाचन करते हुए या समाचारों को रेडियो के लिए बोलते हुए जब उसका प्रसारण किया जा रहा हो। तो उम्मीद करती हूँ कि ये बिंदु सब आपको बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह चैनल से जुड़े रहें, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।